दोस्तों और नौजवान साथियों, आज आज की बातचीत का जो विषय है वो भारत की महान शख्सियत सरदार भगत सिंह पर केंद्रित है। सरदार भगत सिंह वो शख्सियत है जिसने भारत के इतिहास पर बहुत बड़ी अपनी अमिट छाप छोड़ी है। 1907 27 सितंबर को भगत सिंह का जन्म हुआ और 23 मार्च 1931 को उनको सजाए मौत दे दी गई। इस तरह महज 23 वर्ष कुछ महीने का उनका जीवन है, लेकिन ये महान जीवन इतना गौरवशाली और इतना महान है कि इस पर चर्चा करते हुए भी अद्भुत अद्भुत गौरव का अनुभव होता है, अद्भुत स्पंदन होता है मन में कि कैसा शख्स, कैसा वीर, कैसा महान क्रांतिकारी, कैसा महान विचारक इस देश ने पैदा किया। भगत सिंह की ज़िंदगी समझने के लिए थोड़ा सा उसकी पृष्ठभूमि में हमें जाना पड़ेगा, उस दौर में जाना पड़ेगा जिस दौर में भगत सिंह का जन्म हुआ। दरअसल वो दौर ब्रिटिश गुलामी का दौर था और भगत सिंह का बचपन जिस वातावरण में गुजरा, जिस परिवार में गुजरा, वो परिवार एक क्रांतिकारी परिवार था। उनके चाचा अजीत सिंह लाला लाजपत राय के घनिष्ठ सहयोगी थे। लाला लाजपत राय कांग्रेस पार्टी के बहुत बड़े लीडर थे और जो कांग्रेस का उग्र दल था, जिसमें तिलक, लाल और बाल तीन नाम बहुत तेज़ी के साथ उभरे, उनमें से एक लाला लाजपत राय थे। लाला लाजपत राय के प्रबल सहयोगी थे सरदार अजीत सिंह, जो कि भगत सिंह के चाचा थे। भगत सिंह के पिता किशन सिंह थे और माता का नाम विद्यावती था। तो वो जो दौर था, संघर्ष का दौर था, किसान संघर्ष का दौर था। और जब भगत सिंह का जन्म हुआ तो उनके चाचा अजीत सिंह की उसी दिन रिहाई हुई थी। तो उनकी दादी ने इनको भागो वाला कहा, बड़ा भागो वाला है कि इसका चाचा एक लंबे कारावास के बाद, ब्रिटिश कारावास के बाद घर लौट रहा है। उसी भागो वाला के ही संदर्भ से इनका नाम भगत सिंह रखा गया।
तो वो दौर है ये, जबकि भारत संघर्षशील है, कांग्रेस दो दो हिस्सों में विभाजित हो चुकी है। एक हिस्सा मॉडरेट कांग्रेस है, दूसरा एक उग्रवादी कांग्रेस का हिस्सा है। सरदार अजीत सिंह बहुत बड़े क्रांतिकारी थे और उनको अंततोगत्वा ब्रिटिश फौज के दमन के कारण ये देश छोड़कर भागना पड़ा था। वो बाद में यूरोप चले गए थे। तो ऐसे महान परिवार में इस महान क्रांतिकारी का जन्म हुआ। अभी जलियांवाला बाग हुआ, जलियांवाला बाग कांड हुआ, डायर ने बहुत निर्ममता के साथ गोलियाँ दागी। शांतिपूर्ण सभा पर, एक एक जलसे पर जो बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा था और बहुत बड़ी तादाद में लोगों का कत्ल किया। भगत सिंह गए, वहाँ की मिट्टी लाए और बहुत छोटी सी उम्र में क्रांतिकारी विचारों का एक ज़बरदस्त प्रभाव उन पर रहा, परिवार के कारण भी और परिवेश के कारण भी। और वो एक दिन अपने पिता के साथ खेत में थे तो पिता ने कहा, ये ये तुम क्या कर रहे हो? एक बंदूक थी उनके पास, तो उन्होंने कहा, मैं मैं बंदूक बो रहा हूँ। जिस तरह फसल उगेगी उसी तरह बंदूकें भी उगेंगी। उस समय उनकी आयु सिर्फ ग्यारह वर्ष थी। इस तरह से भगत सिंह का बचपन से लेकर और जो भी जो भी उनका क्रमिक विकास है वो बड़ा ज़बरदस्त है। और बहुत विशद जीवन है उनका, छोटा सा जीवन जो महज तेईस वर्ष कुछ महीने का जीवन है, वो भी बड़ा शानदार और बहुत ही बहुत ही विशद जीवन है। इसलिए बहुत ही इसकी रूपरेखा पर हम लोग बात करेंगे। इस छोटे से वीडियो में सारा जीवन उनका नहीं बताया जा सकता, सारी बातों का वर्णन नहीं किया जा सकता। कुछ खास खास कुछ खास खास घटनाओं का जो उनकी ज़िंदगी से जुड़ी है हम अपने नौजवान विद्यार्थियों के लिए उल्लेख करेंगे और उस दौर को समझने की कोशिश करेंगे जिस दौर में भगत सिंह पैदा हुए, जिस दौर में उनका जीवन परवान चढ़ा, जिस दौर में वो विश्वविख्यात क्रांतिकारी बने। लाहौर लाहौर के नेशनल कॉलेज में जो लाला लाजपत राय ने स्थापित किया था, भगत सिंह की पढ़ाई लिखाई हुई।
और वो उनके पिता उनकी शादी कर देना चाहते थे। ये 1924 या के आसपास की घटना है। तो वो भागकर कानपुर चले गए। वो नहीं करना चाहते थे शादी, क्योंकि उन क्रांतिकारी विचारों के कारण वो अपना जीवन इस देश को, इस देश की आज़ादी को अर्पित करने पर उद्यत हो उठे थे। वहाँ पर उनकी मुलाकात चंद्रशेखर आज़ाद से हुई। चंद्रशेखर आज़ाद का पता लेकर आए थे वो अपने गुरु से, जो उनको पढ़ाया करते थे, विद्यालंकार। और चंद्रशेखर आज़ाद ने उनको गणेश शंकर विद्यार्थी से मुलाकात कराई। उस समय चंद्रशेखर आज़ाद हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी नामक एक दल में सक्रिय थे, जिसकी स्थापना शचीन्द्रनाथ सान्याल ने की थी। शचीन्द्रनाथ सान्याल स्वयं गदर पार्टी में आजीवन कारावास भुगत कर पूरा रिहा हुए थे और बनारस में उन्होंने एक दल की स्थापना की थी, जिसको पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, मन्मथ नाथ गुप्ता और बहुत सारे क्रांतिकारी क्रांतिकारियों ने उसमें शिरकत की। और उसी दल ने एक ऐतिहासिक कारनामा कर दिखाया, जिसको काकोरी कांड के नाम से इतिहास जानता है, जिसमें ब्रिटिश एक खजाना लूटा गया एक ट्रेन से, कलकत्ता डाउन ट्रेन थी, जिसको काकोरी के पास, जो लखनऊ से थोड़ा पास ही है, वहाँ पर रोक कर वो खजाना लूटा था। अंततोगत्वा सारे क्रांतिकारी पकड़े गए काकोरी कांड के, और उनमें चार को सजाए मौत दी गई। रामप्रसाद बिस्मिल, ठाकुर रोशन सिंह, सचिन ठाकुर रोशन सिंह और अशफाकुल्ला खां और राजेंद्र लहरी, ये चार क्रांतिकारी थे जिनको सजाए मौत दी गई।